किस तरह से पूरे देश के अंदर झूठ फैलाया जाता है और वो झूठ एक मुद्दा बन जाता है। मैं बात कर रहा हूँ तमिलनाडु और बिहारी मजदूरों के बीच में झगड़े की। कई मीडिया ने इस झूठ को चलाया। तमिलनाडु और बिहार में अच्छा खासा टेंशन क्रिएट कर दिया। जो मजदूर होली पर अपने घर आ रहे थे, नॉर्मल में छुट्टी लेकर घर आ रहे थे, उन्हें बिहारियों का तमिलनाडु से पलायन बताया कि तमिलनाडु के जो मजदूर हैं वो तमिलनाडु के मजदूर बिहारियों के साथ में मारकाट कर रहे हैं, उन्हें मार रहे हैं। पिछले एक हफ्ते से ये झूठी खबरें चलाई जा रही हैं और ये झूठ क्यों फैलाया जा रहा है वो भी साफ है, क्योंकि जहां पर भाजपा की सरकार होती है वहां कोई खबर मीडिया इस तरह की कोई ऐसी वहां के कमी पेशी की कोई खबर दिखाने की हिम्मत नहीं करता। लेकिन जहां भाजपा की सरकार नहीं है वहां पर इस तरह से झूठ फैलाया जाता है। और झूठ ये कितना भयानक है कि तमिलनाडु में मजदूरों को किस तरीके से काटा जा रहा है, वो सारे के सारे वीडियो जो फेक फेक वीडियो हैं, कहीं आपस में लोगों की जो रंजिश है उस रंजिश के जो वीडियो हैं वो इस नाम से फैलाए जा रहे हैं कि बिहारियों को काटा जा रहा है। यहाँ तक कि ये भी बताया जा रहा है कि एक साथ बारह बारह पंद्रह पंद्रह लोगों को फंदे पे लटका दिया, उनको मार दिया। इस तरीके का एक पूरा के पूरा झूठ फैलाया जा रहा है। गंडासे से मार रहे हैं, धारदार तलवार से मार रहे हैं, हथियार से मार रहे हैं। इन सब में कई मीडिया हैं, लेकिन एक नफरतबाज यूट्यूबर है मनीष कश्यप। ये इस पूरे मामले में लगातार झूठी खबरें फैला रहा है और ये झूठी खबरें फैलाकर और बिहार सरकार के खिलाफ बिहारियों को भड़का रहा है। यहाँ तक कि इसने पूरा के पूरा एक स्क्रिप्टेड वीडियो वो यूट्यूब पर डाला है, स्क्रिप्टेड इंटरव्यू एक बिहारी का जिसके पट्टे वगैरह बंधे हुए हैं और उसको लेकर इसने यूट्यूब पे डाला है। मोहम्मद ज़ुबैर जो कि फैक्ट चेकर हैं, उन्होंने उसके इस वीडियो का पूरा पर्दाफाश किया। उन्होंने बताया कि किस तरीके से ये जो यूट्यूबर है मनीष कश्यप, ये लगातार झूठ फैला रहा है। मनीष कश्यप के इस झूठ पे जो तमिलनाडु में जो बिहारी मजदूर जो बिहार से जाके और वहाँ पर काम करते हैं, वो खुद वो इतने सख्ते में आ गए कि आखिर यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है। जबकि कई हमने इंटरव्यू ऐसे भी देखे हैं जिसके अंदर ये बताया जा रहा है कि भैया वहाँ पर सब शांति है। मनीष कश्यप पर तमिलनाडु पुलिस और बिहार की पुलिस ने केस दर्ज किया है और इधर जो ज़ुबैर है वो मनीष कश्यप के स्क्रिप्टेड इंटरव्यू की उसने पोल खोल के रख दी है।
कि किस तरीके से ये दो लोगों को लेके आया, उसने पट्टी बांध कर एक उनको इंटरव्यू सिखा रहा है और पट्टी देखकर ही लगता है कि ये पूरा के पूरा जो वीडियो है वो एक तरीके से स्क्रिप्टेड है। अब बिहार की पुलिस और तमिलनाडु की पुलिस ने इनको गिरफ्तार करने की बात कही है, केस दर्ज किया है, एफआईआर दर्ज की है। तो अब ये जो यूट्यूबर है जो झूठ फैलाता है, ये अब भागता फिर रहा है। पहले भी ये हिंदू मुसलमान के नाम पर ये नफ़रत फैला चुका है, ये नहीं, ये अपने कई ट्वीट भी ये नफ़रत भरे करता है। अब जब गिरफ्तारी की बात आई तो ये रोने लगा और एक तरीके से ये बौखला गया। इस बौखलाहट में ये क्या वीडियो डाल रहा है ये भी आप देख लीजिए।
दूंगा गिरफ्तारी तेजस्वी यादव जी, लेकिन 2025 में आपको मुख्यमंत्री जो बनने का सपना पाल के रखे हैं ना, नहीं बनने दूंगा, वादा करता हूं। कराइए गिरफ्तार। आप चांदी का चम्मच लेके पैदा हुए हैं और मैं स्टील का चम्मच लेके पैदा हुआ हूं। आपका चम्मच जो है महंगा हो सकता है, लेकिन मजबूती तो स्टील के चम्मच में ही होता है। जिस दिन आप बोलिएगा उस दिन गिरफ्तारी दे देंगे। हत्या थोड़ी किए हैं, फरार थोड़ी हैं हम, ये सब नहीं किए हैं। जिस दिन बोलिएगा और जब बोलिएगा तेजस्वी यादव जी, बोलिएगा फ्लाइट से फ्लाइट से चले आएंगे पटना, बोलिएगा गाड़ी से गाड़ी से चले आएंगे पटना।